vishnu sahastranam पाठ के फायदे। साधकों, vishnu sahastranam विष्णु जी का एक पावरफुल साधना पद्धति है। कल्पना जी ने इस टॉपिक को सजेस्ट किया था, तो कमेंट के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। साधकों, प्राचीन काल से हर वैष्णव के घर में vishnu sahastranam का पाठ किया जाता था। आप इसे रोज भी पढ़ सकते हैं या आप सिर्फ एकादशी के दिन ही पढ़ सकते हैं। आज जानेंगे vishnu sahastranam पाठ के फायदे क्या हैं और इसके नियम क्या हैं। तो बिना किसी देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पूरे भारत में सनातन धर्म का प्रसार करना यह हमारा मिशन है। अगर आपको हमारे प्रयास अच्छे लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और पहला फायदा है, विशेष अवसरों पर व्रत रखने के साथ साथ यदि कोई व्यक्ति vishnu sahastranam का पाठ करता है तो उसकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। दूसरा है, इस पाठ को करने से घर में धन धान्य सुख संपदा बनी रहती है। तीसरा है, vishnu sahastranam के पाठ से बृहस्पति की पीड़ा दूर होती है। चौथा है, विवाह नहीं हो रहा हो तो इसका नियमित पाठ अवश्य करें। पांचवा है, संतान की समस्या हो तो भी इसका पाठ लाभदायक है। छठा है, दाम्पत्य जीवन में बाधा उत्पन्न हो रही हो तो विष्णु लक्ष्मी मूर्ति की स्थापना करें और पाठ करें। इसका नियमित रूप से पाठ करने से भाग्योदय होता है। आठवां है, अगर प्रगति में बाधा उत्पन्न हो रही हो तो भी vishnu sahastranam का पाठ अवश्य करें। साधकों, vishnu sahastranam पाठ के कुछ नियम भी हैं, जैसे कि इस पाठ को करने के पूर्व पवित्र होना जरूरी है। दूसरा है, हमेशा बैठकर इसका जाप करें। तीसरा है, अगर दिन पाठ करना चाहते हो तो सुबह या शाम इस टाइम में ही पाठ करें। चौथा है, पाठ करते वक्त बीच में ब्रेक ना लें, पर आप पानी पी सकते हैं। तो साधकों, आपको पता चल गया होगा कि vishnu sahastranam के फायदे क्या हैं और इसके नियम क्या हैं। अगर आप vishnu sahastranam खरीदना चाहते हैं तो आपको मैक्सिमम एक सौ पचास रुपए लगेंगे। तो आप इसका पाठ अवश्य करें। तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्ण। दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.